एक बार की बात है, एक गांव में एक पागल रहता था। जब भी वो नाचता तब बारिश हो जाती। गांव वालों का उस पर बहुत विश्वास था। जब भी गांव वालों को बारिश की जरूरत पड़ती तब वो उस पागल के पास जाते और उसे नाचने के लिए कहते, और जैसे ही वो नाचता बारिश हो जाती। एक दिन उस गांव में कुछ लड़के शहर से आए। उन्होंने भी गांव वालों से उस पागल के बारे में सुना, जिसे
सुनकर वो चारों हंसने लगे। वो चारों गांव वालों का मजाक उड़ाने लग गए कि ऐसा नहीं हो सकता। उन चारों ने गांव वालों का मजाक उड़ाते हुए कहा कि ऐसा तो हम भी कर सकते हैं। सभी गांव वाले उनकी ये बात सुनकर इकट्ठे हो गए। फिर वो सब उस पागल के पास गए। उन लड़कों ने उस पागल से कहा, चलो अब देखते हैं कि किसके नाचने से बारिश होती है। फिर वो चारों लड़के वहां नाचने
लग गए। आधे घंटे बाद उनमें से एक लड़का थक के बैठ गया। फिर थोड़ी देर बाद एक एक करके वो चारों लड़के थक के बैठ गए, लेकिन बारिश नहीं हुई। इसके बाद उन्होंने उस पागल को नाचने के लिए कहा। उस पागल ने नाचना शुरू किया। सब लोग उसे नाचता देख रहे थे और देखते देखते पहले एक घंटा बीत गया, फिर दो घंटे बीत गए, लेकिन उसने नाचना बंद नहीं किया। वो ऐसे ही नाचता रहा
और शाम हो गई। शाम होने के थोड़ी देर बाद ही लोगों को बादल गरजने की आवाज सुनाई दी। उन्होंने आसमान की ओर देखा तो आसमान में काले बादल छाए हुए थे और थोड़ी देर के बाद ही बारिश शुरू हो गई। ये सब देख के वो चारों लड़के हैरान रह गए। उन चारों लड़कों ने उस पागल से पूछा कि ऐसा कैसे हो सकता है, आप ये सब कैसे कर लेते हैं? तो उस पागल ने जवाब दिया कि मैं नाचते वक्त सिर्फ दो चीजों का ध्यान रखता हूं। पहली ये कि मुझे पूरा विश्वास है कि जब मैं नाचूंगा तब बारिश होगी, और दूसरी ये कि जब तक बारिश नहीं होती मैं नाचता रहता हूं। उस पागल ने उन चारों लड़कों को ऐसा सबक दिया जो आज तक जिंदगी में किसी ने भी नहीं सिखाया। इस कहानी से हमें ये सीख मिलती है कि हमें अपने काम को पूरे विश्वास के साथ करना चाहिए और तब तक करते रहना चाहिए जब तक आप अपने काम में सफल न हो जाए। जिस तरह से थॉमस एल्वा एडिसन एक बल्ब बनाने के लिए दस हजार बार से अधिक बार असफल हुए, जिस पर उन्होंने कहा, मैं कभी नाकाम नहीं हुआ, बल्कि मैंने दस हजार ऐसे रास्ते निकाले जो मेरे काम नहीं आ सके, और बाद में ऐसे सफल हुए कि आज पूरी दुनिया को रोशन कर दिया।
दोस्तों, कहानी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर करें। मेरे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करें। अपना ख्याल रखें। फिर मिलेंगे एक नई कहानी के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।